Hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Nifty और Bank Nifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पर Nifty और Bank Nifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ, एजुकेशनल वीडियोस अपलोड करती हूँ, ऑप्शन ट्रेडिंग के लिए कुछ स्ट्रैटेजीज मैं यहाँ पर आपको समझा देती हूँ ताकि आपको वो यूज़ में आ सके इंट्राडे में लाइव ट्रेडिंग के समय कौन-कौन से पैटर्न को देखकर आप अपना जो है वो ट्रेड ले सकते हैं, इन सब के ऊपर आपको यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और अगर आपने अभी तक मुझे मेरे पब्लिक Telegram Channel के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। पब्लिक Telegram Channel के ऊपर ज्वाइन करने के क्या फ़ायदे हैं तो देखिए, पहले तो ये फ्री चैनल है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। तो यहाँ पर ज्वाइन करने के फ़ायदे ये हैं कि आपको यहाँ पर लाइव मार्केट के दौरान इंपॉर्टेंट ट्रेड्स के अपडेट मिलते हैं। इसके साथ साथ Nifty और Bank Nifty का मूवमेंट कैसा होने वाला है इंट्राडे में, आफ्टरनून में, नेक्स्ट ट्रेडिंग हार्स में, इन सब के बारे में आपको जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर ज्वाइन करने के लिए आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उसके थ्रू ज्वाइन करना है, या फिर अगर आप देखोगे तो आपको ये चैनल टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली भी सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं ऑप्शंस के अंदर डेली एक फिक्स इनकम अर्न करना, कुछ ना कुछ आपको डेली ऑप्शंस में प्रॉफिट होना चाहिए, तो आप हमारा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी फीस जो है वो यहाँ पर मैंने अपडेट की हुई है। तो ये ऑफर फिलहाल चल रहा है और 2500 में आपको यहाँ पर 40 डेज के लिए प्रीमियम मेंबरशिप मिल रही है। तो ये ऑफर जल्दी ख़त्म होने वाली है, तो इसके लिए इस ऑफर का ज़रूर लाभ लीजिएगा। और आपको करना कुछ नहीं है, करना बस इतना है कि इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करना है और पेमेंट के बाद पेमेंट का जो स्क्रीनशॉट है वो मैंने यहाँ पर नंबर प्रोवाइड किया हुआ है, यहाँ पर आपको व्हाट्सएप कर देना है, फिर मैं आपको ऐड कर दूंगी। इसके अलावा कुछ भी अब अगर आपके डाउट्स होंगे तो आप मुझे इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर सकते हैं। सो I hope कि आपको समझ में आ चुका है। तो जल्दी से इस ऑफर का लाभ लीजिएगा और जल्दी से प्रीमियम ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको ऐसे डेली 3 टू 4 ट्रेड्स मिलेंगे Nifty और Bank Nifty के लिए। तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका है। अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं Bank Nifty का एनालिसिस। तो मैंने पिछले ट्रेडिंग सेशन में आपसे क्या कहा था कि Nifty बैंक ने देखिए हमारे इस सपोर्ट से दो बारी रिवर्सल लिया हुआ है और अभी अगर देखें तो यहाँ पर हमें हायर हाई फॉर्मेशन देता हुआ Nifty बैंक लगातार दो सेशन से दिख रहा है। और आज की भी बात करें तो देखिए आज भी हमारे इंपॉर्टेंट सपोर्ट से ही Nifty बैंक ने देखिए कहाँ से रिवर्सल किया हुआ है। तो 42,066 के पास आज का लो था, यानी कि मैंने आपको कहा भी था कि 42,050 और 80 के पास Nifty बैंक के लिए सपोर्ट है। अगर ये लेवल टूटेगा तो ही डाउन साइड के लिए जाएगा, अगर अदरवाइज ये लेवल अगर होल्ड होते हैं तो Nifty बैंक हमें पहले तो 43,000 और उसके बाद में 43,550 की तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो वही हमें आज भी देखने को मिला। तो ये लेवल्स देखिए, मैंने ये लेवल्स कुछ भी चेंज नहीं किए हुए हैं। आप पिछले वीडियोस में भी देख सकते हो कि ये लेवल्स जैसे थे वैसे ही है। आप यहाँ पर ये लेवल्स जो है वो भी ऐसे ही रखिएगा। इसके अलावा जो भी लेवल्स मैं अभी आपको बताऊंगी वो सिर्फ आप अपने चार्ट के ऊपर अलग से को, कोई भी लाइन में आप एडजस्ट कर सकते हैं। अगर नहीं भी करते हैं तो भी कुछ बड़ी बात नहीं है। ये लेवल्स जो है वो इम्पोर्टेंट है। इन लेवल्स के ऊपर भी अगर आप काम करोगे तो भी आपका फायदा होगा। अभी जो यहाँ पर देखिए 42,167 के पास Nifty बैंक की क्लोजिंग हमें मिली है और एक long negative candle Nifty bank ने यहाँ पर फॉर्म की हुई है। अभी अगर देखें तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्या था, 42,550 का लेवल। तो अभी फिलहाल Nifty बैंक ने आज उस लेवल के ऊपर जाने के लिए ट्राई किया, उसके ऊपर गया भी 42,700 तक गया भी था Nifty बैंक, लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया। और वहां से अभी अगर देखें तो क्लोजिंग जो है वो नीचे आकर मिली है 42,167 के पास। तो यहाँ पर देखिए पिछले कैंडल की क्लोजिंग भी वहीं पर थी, इस कैंडल की क्लोजिंग भी वहीं पर मिली है। यानी कि अभी अगर देखें Nifty बैंक के लिए इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है Nifty बैंक के लिए ये लेवल। जब तक ये लेवल Nifty बैंक होल्ड कर रहा है जैसे तैसे कैसे भी, तब तक Nifty बैंक के पॉजिटिव बने रहने के चांसेस है। अगर ये लेवल के नीचे क्लोजिंग आ जाती है तो निगेटिव Nifty बैंक जो है वो होता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। फिर ये सपोर्ट भी कुछ काम का नहीं होगा। फिर यहाँ से हमें एक मेजर फॉल जो है वो डाउन साइड के लिए Nifty बैंक के अंदर देखने को मिल सकता है। अभी अगर ट्रेंड की बात करें तो अपसाइड के लिए 42,750 ये मेक और ब्रेक लेवल है। अगर Nifty बैंक 42,750 के अबाव निकल जाता है तो एक अप ट्रेंड हमें और बढ़िया अप ट्रेंड कंटिन्यू होता हुआ दिखाई देगा 43,550 तक।
यहाँ पर Nifty बैंक के लिए इंपॉर्टेंट लेवल ही है 42,750 और 42,050। इस लेवल के बीच में कंफ्यूज कर देगा मार्केट आपको, या फिर यहाँ पर अगर देखें तो कल अगर Nifty बैंक 42,050 से नीचे गैप डाउन ओपनिंग करता है तो भी यहाँ से एक 200-300 पॉइंट्स का डिप मारेगा Nifty बैंक और फिर जाके हमें यहाँ से ही एक अच्छी रैली जो है वो फिर से देखने को भी मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर Nifty बैंक के लिए सपोर्ट है और अगर यहाँ से ऊपर नहीं जा पा रहा है तो एक डिप मारकर फिर अपसाइड के लिए Nifty बैंक जाने के लिए जरूर ट्राई करेगा। ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें तो अभी मेरे सामने Nifty बैंक का ऑप्शन चेन डेटा है और कॉल साइड में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 1,33,000 और 1,39,000 का है, जो कि 42,500 और 43,000 के ऊपर है। और कॉल साइड में अगर देखें तो कॉल साइड में हमें सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग जो है वो 66,000 की देखने को मिल रही है 42,500 के लेवल के ऊपर। पुट साइड में अगर सपोर्ट ढूंढे तो सपोर्ट कहाँ पर है, 42,000 के ऊपर, लेकिन पुट साइड में उतनी बढ़िया पुट राइटिंग कहीं पर भी नहीं है, यानी कि यहाँ पर टूटने के चांसेस Nifty बैंक के बने हुए हैं। जब तक 42,000 होल्ड हो रहा है Nifty बैंक अपने आप को होल्ड कर रहा है, लेकिन अगर ये टूटेगा तो यहाँ से Nifty बैंक फिर से डाउन साइड के लिए जाने के चांसेस पूरे पूरे बने हुए हैं। तो अभी अगर इसके अलावा कोई सपोर्ट इंपॉर्टेंट है तो देखिए इंट्राडे की अगर बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया 42,050 से नीचे अगर ओपनिंग होती है तो फिर से इस सपोर्ट के पास Nifty बैंक आएगा 41,800 और 700 के पास, और यहाँ से फिर से एक रिवर्सल होगा। अदरवाइज अगर फ्लैट ओपनिंग होती है 42,200, 250 के पास या फिर 100 के पास तो 42,350 का लेवल रेजिस्टेंस इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर इसके ऊपर Nifty बैंक निकल जाता है या फिर इसके ऊपर सस्टेन कर लेता है कुछ टाइम के लिए तो यहाँ से एक अच्छी रैली हमें फिर से 42,750 और 800 तक जाती हुई दिखाई दे सकती है। तो ये तो बात हो गई Nifty बैंक की। अभी बात करते हैं Nifty 50 के ऊपर। तो Nifty 50 की आज की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है, 17,894 के पास Nifty आज बंद हुआ है। तो Nifty आज देखिए 18,050 से ऊपर गया ही नहीं। Bank Nifty ने तो मॉर्निंग में कुछ अच्छा खासा प्रॉफिट हमें सीई के अंदर दिया, लेकिन Nifty ने उतना भी नहीं दिया। इसके वजह से Bank Nifty भी ऊपर नहीं जा पा रहा था। तो Nifty अगर अभी हम लोग देखें तो Nifty ने भी एक नेगेटिव कैंडल फॉर्म की है और अभी फिलहाल 17,945 का लेवल जो है वो इम्पोर्टेंट था। ये मैंने आपको पिछले कई वीडियोस में बताया भी था, लेकिन अभी फिलहाल 950 से नीचे Nifty बंद हुआ है और 950 से नीचे Nifty निगेटिव ही है।
और यहाँ से 17,800 और 17,700 की तरफ Nifty के गिरने के चांसेस बने हुए हैं। अपसाइड के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा 17,950 के ऊपर सस्टेन करना Nifty के लिए। अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 17,950 के ऊपर सस्टेन कर लेता है तो यहाँ से एक अच्छी रैली फिर से हमें 1850 और 18,100 के तरफ आती हुई दिखाई दे सकती है। अदरवाइज Nifty अगर इसके नीचे रहा तो इसके नीचे ही डाउन ट्रेंड हमें देखने को मिल सकता है Nifty के अंदर। सो, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं Nifty और bank Nifty के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर जरूर मार्क कर लीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर कर दूंगी। तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा और यहाँ तक देखा है तो जरूर लाइक करके जाना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे रखिएगा, तभी मेरे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आती रहेगी। सो, अभी आज के लिए इतना ही था। Thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.